नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में। दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है तो कहाँ पे एक्सपायरी हो सकती है, क्योंकि परसों आने वाला है बजट, तो कल क्या बैंक निफ्टी में वॉलेटिलिटी रहेगी या फिर यहाँ पे फिर निफ्टी की तरह साइडवेज मूव देखने को मिलेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं डब्ल्यू एस प्लान के बारे में। बहुत सारे लोग काफ़ी ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं कि डब्ल्यू एस प्लान का क्या हुआ, उसके बारे में बताइए। तो बहुत से लोग ये भी बोल रहे हैं कि मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तो एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे, देखो जैसे कि request to please update on W S plan, now he is not interested in talking about W S plan, ठीक है। और उसके इससे पहले भी यहाँ पे और भी रिगार्डिंग कमेंट्स थे जिसमें कि ये डब्ल्यू एस प्लान को रिलेटेड थे। तो ठीक है, तो मैं इसके बारे में आपको बता देता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ डब्ल्यू एस प्लान क्या था। डब्ल्यू एस प्लान ये था कि बेसिकली ये जो अकाउंट है जहाँ पे मैं बीस हज़ार की से पाँच लाख की जर्नी कर रहा था, बिकॉज अपने फीडबैक मतलब अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए, तो मैंने ये बोला था कि इस जर्नी में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। ये जो कोड है P Y one one eight code जो है, इस कोड में जो भी मैं ऑर्डर डालूंगा वो ऑर्डर ऑटोमेटिकली एक सॉफ्टवेयर के थ्रू आपके अकाउंट में पंच हो जाएंगे और इसमें आप जैसे जैसे मेरा अकाउंट ग्रो होगा और आपका भी अकाउंट ग्रो होने लगेगा। जैसे कि अगर मैं आज के यहाँ पे बताऊँ तो यहाँ पे देख सकते हो आज आपका करीब करीब चौदह हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये का प्रॉफिट है। कैपिटल अराउंड यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड की थी, क्योंकि कल का प्रॉफिट मैंने विड्रॉल मारा था, बट वो विड्रॉल रिक्वेस्ट पेंडिंग में चली गई थी, तो बट प्रोसेस नहीं हुई थी वो, तो इसीलिए आज कैपिटल थोड़ी सी यहाँ पे आपको फोर्टी वन थाउजेंड की दिख रही होगी, क्योंकि कल अराउंड अठारह हज़ार का प्रॉफिट था तो ये वो विड्रॉल नहीं हुआ था। बट आज मैंने यहाँ पे रिक्वेस्ट कर दी है थर्टी थाउजेंड के विड्रॉल की, तो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड कल के लिए हो जाएगी और आज का प्रॉफिट यहाँ पे चौदह हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपीज़ का है यहाँ पे। तो बेसिकली प्लान ये हुआ था कि जैसे जैसे ये अकाउंट ग्रो होगा तो उसके साथ साथ आपका भी थोड़ा बहुत प्रॉफिट यहाँ पे बन जाएगा। इस तरीके का मैंने यहाँ पे प्लान किया था। बट हुआ क्या, जब हमने इसको स्टार्ट करने की कोशिश करी थी तो तब मैंने ये सारे टर्म्स एंड कंडीशंस आपको बताए थे और जो सॉफ्टवेयर था उसको हमने यूज़ करने की कोशिश करी थी, तो वहाँ पे क्या है ऑर्डर मिसिंग का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा था, क्योंकि यहाँ पे क्या है मैं एक्सपायरियाँ प्ले करता हूँ। आप देख रहे हो यहाँ पे देखो फिन निफ्टी के अलावा कोई भी आपको इंडेक्स नहीं दिखाई देगा, ना निफ्टी ना बैंक निफ्टी। ये सिर्फ बजाज फाइनेंस की मैंने ये मॉर्निंग में एक आध कॉल ली थी कुछ बड़े मूवमेंट के चक्कर में, बट वो आ नहीं रहा था तो मैंने हटा दी थी। तो उसके बाद ये सारी फिन निफ्टी है और फिन निफ्टी की आज एक्सपायरी थी, आपको भी पता है। तो जाहिर सी बात है जब आप बीस हज़ार तीस हज़ार रुपये से काम करते हो तो आपके पास एक्सपायरियाँ ही होती हैं प्ले करने के लिए, आप नॉर्मल इंडेक्स में काम नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि उसके ऑप्शंस महंगे होते हैं। जैसे निफ्टी का ऑप्शन है, अगर मैं बताऊँ इक्कीस हज़ार आठ सौ की कॉल डेढ़ सौ रुपये की चल रही है, अगर पुट की बात करूँ तो वो भी करीब डेढ़ सौ रुपये या सौ रुपये की चल रही है, तो उसमें मैं कितनी क्वांटिटी पंच कर सकता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ क्वान्टिटी।
और पूरे दिन भर में अगर वो ऑप्शन डबल भी होता है तो भी मेरे को बड़ा प्रॉफिट नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे क्या है उसकी एक्सपायरी नहीं है। मेरे को एक्सपायरी वाले इंडेक्स से ज़्यादा मतलब होता है, क्योंकि मैं बहुत छोटी कैपिटल से काम कर रहा हूँ। बीस हज़ार रुपये कोई ज़्यादा ही बड़ी कैपिटल नहीं होती है, खासकर आप इंट्राडे जब ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपको लॉस भी हो सकता है इमीडिएटली, तो ये सारा प्रॉब्लम यहाँ पे आता है। तो इसीलिए मेरे को एक्सपायरी वाले इंडेक्स से ज़्यादा मतलब होता है कि वो कैसा रिएक्ट कर रहा है। जैसे आज के दिन में निफ्टी अगर यहाँ से ऊपर से टॉप से अगर देखा जाए तो 300 पॉइंट गिर गया, बट ये मैंने कैप्चर नहीं किया इस अकाउंट में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मेरा फोकस सिर्फ एक्सपायरी वाले इंडेक्स में। अगर मेरे को निफ्टी यहाँ से ऊपर से नीचे करेगा तो मैं किसी दूसरे अकाउंट में अपनी पोजीशन डालूंगा, लेकिन इसमें नहीं डालूंगा। क्यों? क्योंकि इसमें पैसे बहुत कम है, ठीक है ना। तो बेसिकली यही चीज़ थी कि जैसे जैसे अकाउंट ग्रो होगा वैसे वैसे आपके भी पैसे बन जाएंगे। बट जो सॉफ्टवेयर हम यूज़ करने की कोशिश कर रहे थे उस सॉफ्टवेयर में क्या था, ऑर्डर मिसिंग का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम था कि ऑर्डर बाउंस हो जाते थे, जाते नहीं थे, जिसकी वजह से क्या हो रहा था कि किसी के अकाउंट में ऑर्डर जा रहा था, किसी के नहीं जा रहा था। तो एक्सपायरी में एज अ लॉन्गर टर्म के हिसाब से देखा जाए, अगर भाई ये सर्विस मैं स्टार्ट कर दूंगा तो कभी ना कभी किसी ना किसी का अकाउंट खाली होता रहेगा। मेरा तो इसमें फ़ायदा है, मेरे को तो पैसे मिल जाएंगे, क्योंकि जिसको प्रॉफिट मिलेगा एंड ऑफ द मंथ वो मेरे को दस परसेंट शेयर कर देगा, तो मेरा फ़ायदा हो जाएगा, बट आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए ये सर्विस को मैंने स्टार्ट नहीं किया था। This is the main reason कि इसमें मैं किसी के साथ ये नहीं, धोखा नहीं देना चाहता कि मैं अपने फ़ायदे के लिए आपका नुकसान करूं। इसीलिए यही मेन रीज़न है, इसीलिए मैंने मार्केट एट इलेवन का वीडियो डालना बंद कर दिया कि ज़्यादातर लोग, जिन लोगों को समझ में आता था वीडियो वो तो ठीक था, बट जिन लोगों को समझ में नहीं आता था तो अगर मैंने कॉल बाय करने को बोल दिया, मार्केट गिर गया, अरे आपकी वजह से मेरा आ, इतना बड़ा प्रॉफिट मिस हो गया, मैं पुट ले लेता, मैं ये कर लेता, मैं वो कर लेता, इस टाइप के कमेंट आते थे। इसीलिए मैंने मार्केट एट इलेवन का वीडियो बंद कर रखा है। क्यों? क्योंकि ये जो दो तीन महीने हैं ये मार्केट में वॉलेटिलिटी वाले हैं, इसमें आपका व्यू गलत होने के चांसेस बहुत हाई होते हैं। आप सही भी सोचोगे तब भी आप गलत हो सकते हो, तो अननेसेसरी का वहाँ पे ब्लेम आता था। सेम चीज़ यहाँ पे ये होती थी। अब आपको मैं सिंपल सी चीज़ बताऊँ, ऐसे ऐसे में मैंने आपको बोला है, देखो पहली चीज़, एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखो कि किसी के पास अगर दो रुपये आ रहे हैं ना बिना उसकी मेहनत के, या उसको लग रहा है कि दो रुपये मेरे पास आते आ सकते हैं, तो वो उसको नहीं छोड़ता, सीधी सी बात है। कोर्स, बहुत सारे लोग बोलते थे कि ये कोर्स बेच के इनका काम चल रहा है, कोर्स सारे फ्री कर दिए, ठीक है। वीडियोस मार्केट एट इलेवन का वीडियो डालता था जिसमें बहुत सारे लोग बोलते थे कि मुझे प्रॉफिट हुआ, बहुत सारे वो लॉस बोलते थे, तो मैंने उसको भी बंद कर दिया। यहाँ पे डब्ल्यू एस प्लान मैंने एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट के हिसाब से स्टार्ट किया था कि अगर प्रॉफिट होता है तो टेन परसेंट शेयरिंग कर देना, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो उसमें भी बेनिफिट मेरा था, बट मैंने फिर भी उसको स्टार्ट नहीं किया बिकॉज मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से आपका लॉस हो। किसी भी रीज़न से आपका लॉस होगा तो वो मेरे को अच्छा नहीं लगेगा, वरना आज के टाइम में हर ब्रोकर के पास अकाउंट खुलवाने के लिए इतने रेफरल होते हैं। आप किसी का भी अकाउंट खोल के देख लीजिएगा, आपको वो हमेशा हाई पेड ब्रोकर ही रिकमेंड करेगा कि आप ज़ीरोधा के अंदर अकाउंट खुलाओ, फायर्स के अंदर अकाउंट खुलाओ, एंजल के अंदर अकाउंट खुलाओ, तभी जाके आप मेरे साथ ज्वाइन हो सकते हो या मेरा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। ग्रुप तो मैं चलाता ही नहीं हूँ, टेलीग्राम ग्रुप जो है मैं तो चलाता ही नहीं हूँ। ये जो टेलीग्राम ग्रुप है इसमें आप देख सकते हो 2695 सब्सक्राइबर हैं। ये सिर्फ वीडियोस के अपडेट के लिए है कि जिनके पास नोटिफिकेशन नहीं जाता है उनको ये रिकमेंडेशन मिल जाए कि हाँ वीडियो डल गया है, आप देख लो, अगर समझ में आता है आपको एनालिसिस तो आप उसको यूज़ कर सकते हो अगले दिन। तो इसीलिए वो ग्रुप है। कहीं पे मैं कॉल पुट बाय करने के लिए नहीं बोलता, क्यों? क्योंकि इस तरीके से किसी के पैसे नहीं बन सकते। तो ये मेरी एथिक्स के खिलाफ है कि मैं ज़बरदस्ती लोगों को बेवकूफ़ बनाऊं या मैं उनको फॉल्स प्रॉमिस करूं कि मैं आपके ऐसे पैसे बनवा सकता हूं, ये पैसे बनवा सकता हूं, या आप मेरा ये ग्रुप ज्वाइन कर लो, ये दस हज़ार रुपये की मेंबरशिप ले लो, या फिर अकाउंट रेफरल के खुला दो। ऐसे ऐसे मैंने आपको रिकमेंड किया है सिर्फ आपकी जो ब्रोकरेज है उसको बचाने के लिए। हज़ार रुपये का प्लान यहाँ पे चलता है। जितने भी लोगों ने अकाउंट खुलाया है ना, हार्डली टेन परसेंट लोग हैं जो एस एस को प्रॉपरली यूज़ कर रहे हैं, और वो टेन परसेंट सबके सब प्रॉफिटेबल होंगे आज के टाइम में, ये मैं गारंटी दे सकता हूँ। क्यों? क्योंकि जब आपकी मेजर कॉस्ट बच गई ब्रोकरेज की, तो अगर आप एंड ऑफ द मंथ में मान लो आपने पंद्रह सौ रुपये का भी प्रॉफिट किया तो भी आपके हाथ में पाँच सौ रुपये आए हैं। और जब आप महीने में ब्रोकरेज ही भर दोगे तीस तीस चालीस चालीस हज़ार की, तो फिर क्या घंटा आपको कुछ प्रॉफिट मिलने वाला है? आपकी सारी कैपिटल ब्रोकर ही खा जाएगा। तो मैंने कितने लोगों को ये बोला है कि आप एस एस में अकाउंट खुला लीजिए, P Y one one eight code use करोगे तो आपको कोई भी अकाउंट ओपनिंग फ़ीस भी नहीं लगेगी, प्लेटफॉर्म भी अच्छा है, ब्रोकरेज भी कम है। तो यहाँ पे कितने हार्डली जिन्होंने अकाउंट खुलाया टेन परसेंट लोग काम करते हैं, वो टेन परसेंट ही प्रॉफिटेबल हैं। बाकी सब तो सिर्फ ढूंढ रहे हैं कैसे कहीं ना कहीं से प्रॉफिट मिल जाए, किसी ना किसी तरीके से हमारा काम बन जाए और हम बहुत बड़े पैसे बना लें। मार्केट में बिना मेहनत के पैसे तो बन ही नहीं सकते, और यहाँ पे लोग मेहनत करने के बाद भी पैसे नहीं बना पा रहे हैं, बिकॉज उसके पीछे का रीज़न ये है कि ये छोटी-छोटी जो कॉस्ट है ये कभी वो सेव नहीं करते, ठीक है ना। वो ज़ीरोधा जैसे ब्रोकर पे ट्रेड करते हैं, फायर्स जैसे पे ट्रेड करते हैं, जहाँ पे क्या है दिन में अगर आपने सौ दो सौ ट्रेड कर ली, दो तीन हज़ार रुपये की ब्रोकरेज बन गई। दो तीन हज़ार रुपये दिन की ब्रोकरेज दे रहे हो, बीस ट्रेडिंग सेशन है आपका, तीन हज़ार के हिसाब से साठ हज़ार रुपये आप ब्रोकरेज भर रहे हो। साठ हज़ार ब्रोकरेज भरने के बाद आपको क्या मिलेगा? घंटा कुछ नहीं मिलेगा। आपको पहले ब्रेक इवन होने के लिए उस पर बीस हज़ार के टैक्स अलग दोगे, ब्रेक इवन होने के लिए अस्सी हज़ार का प्रॉफिट करना पड़ेगा, तब जाके आप ब्रेक इवन होगे। तो प्रॉफिट कहाँ से मिलेगा? कुछ नहीं मिलने वाला आपकी जेब से। तो आज भी मैं आपको यही चीज़ बोल रहा हूँ, फ़िलहाल डब्ल्यू एस प्लान अभी स्टार्ट नहीं हो सकता, क्योंकि मेरे को कोई ऐसा सॉफ्टवेयर मिल ही नहीं रहा है जिसके बेसिस पे मैं ये सोचूं कि सबके ऑर्डर प्रॉपरली सिस्टम में जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। क्योंकि जब तक ऑर्डर प्रॉपर नहीं जाएंगे तब तक यहाँ पे रिस्क होगा कि आपका अकाउंट खाली हो जाएगा, मेरी जेब से कुछ जाएगा नहीं, आपके सारे पैसे चले जाएंगे, बाद में फिर आप मेरे को ब्लेम करोगे, मेरे को गालियाँ दोगे।
तो वो मेरा मोटिव बिल्कुल नहीं है, इसीलिए डब्ल्यू एस प्लान मैंने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है। हाँ, मैं सर्च करता रहता हूँ कि क्या अल्टरनेट ऑप्शन हो सकता है कि जिसके बेसिस पे आपकी कुछ हेल्प हो सके। तो अगर वो अल्टरनेट ऑप्शन मिल जाएगा तो डेफिनेटली मैं आपको अपडेट कर दूंगा, बट फ़िलहाल डब्ल्यू एस प्लान स्टार्ट नहीं हो सकता, ये चीज़ क्लियरली मैं बोल रहा हूँ। उसके पीछे का मेन रीज़न है कि ऐसा कोई सिस्टम नहीं है जिसके बेसिस पे मैं ये बोलूँ, ये श्योरिटी के साथ बोलूँ कि मैं जो ऑर्डर डालूँगा वो ऑर्डर आपके अकाउंट में जाएगा या नहीं जाएगा, क्योंकि मेरे ऑर्डरिंग बहुत ही ज़्यादा इस अकाउंट में फ्रीक्वेंट होते हैं। अगर आपको यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं ऑर्डर्स में जाता हूँ, ट्रेड देखो, यहाँ पे आप ट्रेड देखो, देखो आपका पंद्रह बज के नौ मिनट पे बाय किया, ऑलमोस्ट आपका पंद्रह बज के नौ बज के फोर्टी सिक्स पे आपका सेल हो गया, पंद्रह सेकंड के ड्यूरेशन में, एक एक मिनट के ड्यूरेशन में। तो ऑर्डरिंग में कोई ज़्यादा देखो फोर्टीन ट्वेंटी थर्टी सिक्स पे लिया, थर्टी सेवन में स्क्वायर ऑफ हो गया। तो ये जो प्रॉब्लम एक्सपायरी में आप जब मार्केट रेंज बाउंड है, एक्सपायरी में आप ज़्यादा होल्ड नहीं कर सकते, आप सिर्फ प्रिडिक्ट कर रहे हो कि यहाँ से एक मूवमेंट आ सकता है। उस मूवमेंट में अगर आपको एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट भी मिलते हैं तो आपको लेके निकलना पड़ता है, क्योंकि रेंज बाउंड मार्केट है। रेंज बाउंड में क्या है, अगर देखोगे बैंक निफ्टी क्या है, पूरे दिन इसने क्या है ऑलमोस्ट आपका डेढ़ सौ पॉइंट के अंदर कामकाज किया, सिर्फ निफ्टी ऊपर से गिरता रहा, लेकिन बैंक निफ्टी में कोई सेलिंग नहीं थी, ठीक है ना। तो जो इंडेक्स में आप काम कर रहे हो उस इंडेक्स में अगर साइडवेज मूवमेंट होगा तो आप ज़्यादा देर पोजीशन होल्ड नहीं करते हो, कर सकते हो। तो this is the main problem. अब मैं ऑर्डर डाल दूं आपके अकाउंट में एक्सपायरी वाला, और वो आपका स्क्वायर ऑफ ना हो और वो अकाउंट आपका ज़ीरो हो जाए, तो उस प्रॉब्लम को नहीं चाहता मैं, इसीलिए ये प्लान स्टार्ट नहीं किया है। फिर भी मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप प्रॉफिटेबल बनना चाहते हो, आप ट्रेडिंग करना चाहते हो, तो you should control your expenses. आपके जो एक्सपेंसेस हैं उनको कंट्रोल रखो, जैसे कि आपकी ब्रोकरेज हो गई, ट्रेड कितनी डालनी है, अननेसेसरी ट्रेड मत डालो आपको, ये सारी चीज़ों को कंट्रोल रखो। थोड़ा सा out of the money option में काम करो ताकि आपके टर्नओवर चार्जेस कम रहें। तो ये सारी चीज़ें अगर आप कंट्रोल रखोगे तो आप कुछ ना कुछ दिन बाद प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाओगे बिना किसी की हेल्प से। अगर किसी की हेल्प से लोग ट्रेडिंग सीख जाते हैं तो यहाँ पर दो परसेंट तीन परसेंट परसेंटेज होता ही नहीं स्टॉक मार्केट में पार्टिसिपेंट का, यहाँ पे ये परसेंटेज ज़्यादा होता है। और जैसे कि बताया आपको, सेबी भी बोलता है कि दस में से आठ लोग लॉस कर रहे हैं, तो उसके पीछे का रीज़न ही यही है कि जो आठ परसेंट है उसमें से पाँच परसेंट तो ऐसे लोग हैं जिनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई है। वो ब्रोकर ऐसा ट्रेड कर रहे हैं जहाँ पे उनकी ब्रोकरेज भी महीने की लाख लाख रुपए जा रही है। तो जाहिर सी बात है जो रेफरल आपको प्रोवाइड कर रहा है और जो आपको बोल रहा है कि मेरे से ज्वाइन कर लो, रेफरल यहाँ पे अकाउंट खुला लो, उसको डायरेक्टली इनकम मिल रही है, इसीलिए वो आपको बोल रहा है। यहाँ पे मेरे को कुछ नहीं मिलेगा। अगर यहाँ पे मैं बोलूँ भी, यहाँ पे अगर रेफरल इनकम भी है तो हज़ार रुपये पे बीस परसेंट का क्या होता है, दो सौ रुपये एक बंदा देगा मेरे को, वो भी महीने के।
ऐसा नहीं है कि वो भी मेरे को एक दिन के मिल रहे हैं, वो भी महीने के मिल रहे हैं। तो यहाँ पे कोई मेरी बड़ी रेफरल इनकम नहीं है, यहाँ पे मुश्किल से दो तीन हज़ार रुपये महीने के आएंगे, लेकिन आप लोगों के बहुत पैसे बचेंगे यहाँ पे, ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ठीक है। तो ये पूरा डब्ल्यू एस प्लान का अपडेट है। फिलहाल ये स्टार्ट नहीं हो सकता, जैसे ही स्टार्ट होगा या कोई अपॉर्चुनिटी मेरे को स्टार्ट की दिखेगी तो मैं ज़रूर यहाँ पे अपडेट कर दूंगा, ठीक है। अब चलते हैं मार्केट एनालिसिस पे, जो कि कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है उसको समझते हैं, ठीक है। तो कल यहाँ पे क्या है, बजट से पहले का दिन है और कल आईवीज बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगी। तो आईवीज वैसे भी हाई है मार्केट में, क्योंकि आप देखोगे तो प्रीमियम बहुत ज़्यादा ऊपर है, तो आपको थोड़ा सा फोकस यही रखना है कि अपनी पोजीशन को थोड़ा सा मतलब लाइट ही रखना है, आपको कोई एग्रेसिव पोजीशन नहीं बनानी है ये सोच के कि बहुत बड़ा मूवमेंट आ जाएगा। आ गया अलग बात है, बट ऐसा मत सोचना बिल्कुल कि आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि आईवीज बहुत ज़्यादा है। तो जब आईवीज ज़्यादा होती है तो मार्केट क्या है, जिगजैग मूव ज़्यादा करने की कोशिश करता है, ठीक है। जिगजैग का मतलब क्या है, जैसे कि परसों के दिन में क्या होगा, निफ्टी की एक्सपायरी होगी, ठीक है। निफ्टी की एक्सपायरी में क्या है, जिगजैग होगा, यानी मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करेगा, फिर नीचे आ जाएगा, नीचे आने की कोशिश करेगा और सेंटर में आके कहीं बंद करने की कोशिश होगी। तो उस हिसाब से देखा जाए तो निफ्टी बिल्कुल परफेक्ट एरिया में इक्कीस हज़ार पाँच सौ में, तो इक्कीस हज़ार पाँच सौ के हिसाब से क्या है, करीब करीब इसको तीन सौ पॉइंट ऊपर मूवमेंट का मिल जाएगा, यानी इक्कीस आठ सौ, इक्कीस नौ सौ या फिर बाईस हज़ार, और नीचे आपका इक्कीस हज़ार इसको सपोर्ट की तरह एक्ट होगा। तो ऊपर लेके नीचे तक करीब करीब सात सौ आठ सौ पॉइंट की रेंज है। इसके हिसाब से ये मार्केट बिल्कुल सेंटर में बंद हुआ है। अगर कल ये इक्कीस पाँच सौ पे ही बंद होता है तो फिर चांसेस वेरी हाई कि जिगजैग मूव आ सकता है, ठीक है ना। तो जिगजैग के हिसाब से आप प्लान करिएगा, ना कि ट्रेंडिंग के हिसाब से। अगर आप ट्रेंडिंग के हिसाब से काम प्लान करने की कोशिश करो तो फिर थोड़ा सा आप अपनी क्वांटिटी को कम रखना, क्योंकि अगर जिगजैग हुआ यानी ऊपर गया नीचे आया तो आपको लॉस होने के चांसेस बहुत हाई हैं, क्योंकि इसमें क्या है, आईवीज क्रैश होंगी, वॉलेटिलिटी जो वॉलेटिलिटी होगी वो घटेगी और मार्केट में प्रीमियम बहुत तेज़ी से ड्रॉप होंगे, तो आप फंस सकते हो, ठीक है। तो कल आपको क्या करना है, कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, आज निफ्टी की जो क्लोजिंग आई है वो करीब करीब इक्कीस हज़ार पाँच सौ की क्लोजिंग है और बैंक निफ्टी बिल्कुल ऑलमोस्ट फ्लैट सा बंद हुआ है। तो बैंक निफ्टी में क्योंकि आज के दिन में कोई सेलिंग हमें देखने को नहीं मिली थी, तो बैंक निफ्टी के हिसाब से अगर आप देखोगे तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम के हिसाब से इसने एक रेंज बनाई हुई है, उस रेंज के बेसिस पे ही हम कल ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। रेंज क्या है, अगर आप हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे खींचोगे तो देखो ये एक पर्टिकुलर रेंज है, ये हमने हाई मार्क कर लिया, ऑलमोस्ट ये हमारा लो है, ठीक है, ये देख सकते हो आप। तो जाहिर सी बात है इस चैनल के ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पर ट्रेड करेंगे। चाहो तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, एक ट्रेंड लाइन भी खींच सकते हो इस तरीके से, यहाँ से एक ट्रेंड लाइन इस तरीके से ठीक है, ये एक ट्रेंड लाइन है जिसके बेसिस पे ये ट्रेड कर रहा था। अब ज़ाहिर सी बात है अगर ये नीचे ब्रेकडाउन देता है तो अराउंड कहाँ तक आ सकता है, एक्सपेक्टेशंस मेरा ये रहेगी अराउंड चवालीस हज़ार सात सौ पचास तक की, ठीक है, अगर ब्रेकडाउन देता है, क्योंकि दो दिन साइडवेज हो गया, ट्रेंडिंग मूव आएगा तो चांसेस हैं कि ये थोड़ा सा वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा। ट्रेंडिंग मूव का मेरे को एक्सपेक्टेशंस थोड़ा सा कम ही है, थोड़ी सी ये वॉलेटिलिटी ही क्रिएट करेगा। तो नीचे अगर ये जाता है तो अराउंड चवालीस हज़ार आठ सौ या सात सौ तक का आप टारगेट लेके चल सकते हो, यानी वैसे तो आप चवालीस हज़ार नौ सौ का टारगेट लेके चलो अगर ये नीचे ब्रेकडाउन देता है, ठीक है। और अगर ये ऊपर निकलता है तो ऊपर जो आपके पास टारगेट है वो है आपका फोर्टी सिक्स थाउजेंड का। बट इवेंट है, इवेंट से पहले बाइंग तो आने के चांसेस थोड़े से कम ही दिख रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि ने-, बैंक निफ्टी कंटिन्यू नेगेटिव है, तो चांसेस वेरी हाई कि ये वॉलेटिलिटी ही क्रिएट करेगा, तो आप उसी के हिसाब से प्लान करिएगा। फोर्टी फाइव थाउजेंड से लेके फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड की रेंज हो सकती है कल के दिन में बैंक निफ्टी की, इसी के बीच में ये ट्रेड करेगा, ठीक है। तो कुछ ज़्यादा बड़ा प्लान मत करिएगा कल के ट्रेडिंग सेशन में, क्योंकि आज ऑलरेडी निफ्टी के अंदर ऊपर से मूव आ गया, तो आज फिर निफ्टी की एक्सपायरी थी, फिर निफ्टी साइडवेज चला गया, तो कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, तो बैंक निफ्टी भी साइडवेज जा सकता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। निफ्टी को अगर हम देख लेते हैं तो निफ्टी की जो क्लोजिंग आई है वो आपकी इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास की आई है, एग्जैक्टली रेंज फेस कर रहा है। कल मैंने आपको क्लियरली बताया था इक्कीस आठ सौ आठ सौ पचास रेजिस्टेंस एरिया, तो इसके आसपास आपको वहाँ पर सेलिंग का व्यू लेके चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऊपर से एग्जैक्टली इक्कीस आठ सौ के पास खुला, वहीं से ये इसने सेलिंग दिखाना स्टार्ट कर दी थी। सेकेंड हाफ में थोड़ा सा और गिर गया, क्योंकि जैसे ही इसने छः सौ पचास के नीचे कामकाज किया, डेढ़ सौ पॉइंट ये वन वे में गिर गया, ठीक है। अब नीचे क्या है, फिर हम इसको यही मान के चलते हैं कि नीचे ये सपोर्ट का एरिया है इक्कीस हज़ार दो सौ का, ठीक है। जब तक इक्कीस हज़ार दो सौ ब्रेक नहीं होता तब तक ये हमारे लिए सपोर्ट है, इक्कीस आठ सौ ब्रेक नहीं होता तब तक हमारे लिए रेजिस्टेंस है, ठीक है। सेंटर में है तो जाहिर सी बात है सेंटर में कुछ नहीं कह सकते, यहाँ पे निफ्टी किधर की तरफ मूव करेगा। अगर नीचे की तरफ एक्सपेक्ट करते हैं तो इक्कीस पाँच सौ के नीचे जाता है तो फिर नीचे ये एक गैप है, इसको फिल करने की कोशिश कर सकता है, ठीक है। तो सौ पॉइंट का नीचे टारगेट आपको मिल सकता है। ऊपर किसी भी रीज़न से गैप अप खुल जाता है तो हो सकता है यहाँ पे इनिशियली आपको सेल ऑफ देखने को मिल सकता है, यानी इक्कीस हज़ार छः सौ पचास के आसपास खुल जाए तो वहाँ पे आप शॉर्ट करके काम कर सकते हो, ये ध्यान में रखिएगा। फिलहाल यहाँ पे कोई व्यू नहीं है ऐसा परफेक्टली जिसके बेसिस में वो बोलूँ, क्योंकि इवेंट से पहले मार्केट में कुछ भी हो जाता है, कभी आपकी बाइंग आ जाएगी, कभी सेलिंग आ जाएगी, हो सकता है साइडवेज चला जाए, तो इतना बड़ा मेरा कोई व्यू नहीं है यहाँ पे कल के दिन में। और परसों क्या कर सकते हो आप बजट में लाइव ट्रेडिंग सेशन में, या फिर आप कल क्लोजिंग के टाइम में कैसा व्यू कर सकते हो, तो उसके लिए फ़िलहाल मार्केट थोड़ा सा रिस्क रिस्की एरिया में ज़्यादा है, क्योंकि आईवीज बहुत ज़्यादा है, प्रीमियम बहुत ज़्यादा है। तो प्रीमियम ज़्यादा होने पे मार्केट साइडवेज जा, जाने के चांसेस बहुत हाई रहते हैं, ट्रेंडिंग मूव आने के चांसेस थोड़े से कम होते हैं। तो आप साइडवेज के हिसाब से, मतलब जिगजैग के हिसाब से आप प्लान करिएगा। इक्कीस आठ सौ, इक्कीस नौ सौ की जोन में आए तो पुट ले लीजिएगा और इक्कीस हज़ार पचास या इक्कीस हज़ार के लेवल पे जाए तो कॉल ले लीजिएगा। अगर कोई भी जिगजैग मूव हुआ तो चांसेस वेरी हाई कि आपको एक अच्छा प्रॉफिट बन सकता है, बट लीजिएगा टॉप पे और बॉटम पे, यानी बॉटम पे आए तो कॉल ले लीजिएगा और टॉप पे जाए तो पुट ले लीजिएगा। बस अगर मूवमेंट हो गया ऊपर से लेके नीचे तक का तो आपको यहाँ पे एक अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा। बाकी मैंने आपको इवेंट ट्रेड करना बताया ही है कि जिधर मूव आए उसका कॉन्ट्रा ट्रेड आप प्लान कर सकते हो। तो कॉन्ट्रा ट्रेड में क्या होता है कि ऑप्शन काफ़ी सस्ते मिल जाते हैं, अगर आपके फेवर में पोजीशन चली गई तो आपको बड़ा प्रॉफिट यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो ये सारे अपडेट हैं आज के वीडियो में। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।